देखिए, कल देर शाम राजधानी पटना में विकासशील इंसान पार्टी के सुप्रीमो व बिहार सरकार के पूर्व मंत्री mukesh sahani पहुंचे। देखिए, बड़ी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, ये राजधानी पटना की तस्वीर है जब mukesh sahani सन ऑफ मल्लाह mukesh sahani पहुंचे शादी समारोह में। देखिए, शादी का सीजन चल रहा है और लगन के समय में mukesh sahani न सिर्फ राजधानी पटना में बल्कि बिहार के कई अलग-अलग जिलों में शादी समारोह में शामिल हो रहे हैं और वर वधु से मिलकर आशीर्वाद दे रहे हैं। साथ ही mukesh sahani की चर्चा अब और तेज हो रही है क्योंकि mukesh sahani पूरी बिहार के राजनीति में एक्टिव है, सक्रिय है और चारों तरफ mukesh sahani जा रहे हैं लोगों के बीच में। देखिए, जब से mukesh sahani का 101 दिनों के लिए संकल्प यात्रा निकला, उसके बाद से mukesh sahani की चर्चा बिहार के राजनीति में खूब हो रही है और mukesh sahani की यात्रा जैसे ही अब खत्म हो गया, उसके बाद से पूरा निषाद समाज कहीं ना कहीं एकजुट करने में mukesh sahani काफी हद तक सफल भी हुए। देखिए, विकासशील इंसान पार्टी के सुप्रीमो mukesh sahani अपने समाज, निषाद समाज के हक के लिए, अधिकार के लिए, उनके आरक्षण की मांग के लिए mukesh sahani का संकल्प यात्रा 101 दिनों तक बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश के कई अलग-अलग राज्य में गए। लेकिन mukesh sahani एक चीज को इसमें साबित कर दिए, हाथ में गंगा जल देकर सभी निषाद समाज को संकल्प दिलाए कि आप संकल्प लीजिए, एक रोटी कम खाइएगा लेकिन अपना वोट नहीं बेचिएगा। अपने बच्चे के उज्जवल भविष्य के लिए हमें वोट नहीं बेचना है। mukesh sahani साफ तौर पर कह रहे थे कि हम मछली को जाल में फंसाते हैं, हम थोड़ी न जाल में फंस जाएंगे और जब तक आरक्षण नहीं लेंगे तब तक हम किसी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे। mukesh sahani कह रहे हैं कि बिहार में अगर यादव भाई के बाद अगर किसी का सबसे ज्यादा संख्या है तो फिर हमारा है। और mukesh sahani इस बात को लेकर यह भी कह रहे हैं कि जब लालू प्रसाद यादव बिहार के मुख्यमंत्री बन सकते हैं, उनका समाज उन्हें मुख्यमंत्री बना सकता है, तो फिर mukesh sahani क्यों नहीं बन सकते हैं बिहार के मुख्यमंत्री।
और mukesh sahani bihar के साथ साथ अन्य राज्यों में भी, उत्तर प्रदेश और झारखंड में संकल्प यात्रा निकाले, लेकिन कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा असर bihar में देखने को मिला। और bihar में आज के समय में निषाद सन ऑफ मलाह के नाम से जाने जाते हैं और मलाहों के सबसे बड़े नेता का अगर नाम सामने आता है तो उसमें mukesh sahani भी शामिल होते हैं फिलहाल। लेकिन आप क्या सोचते हैं mukesh sahani के बारे में और उनके संकल्प यात्रा के बारे में, और 2024 के चुनाव में mukesh sahani का प्रभाव bihar के राजनीति में कितना होगा, सबसे पहले हम आपको बताएंगे। आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।